जहीं दोस्तों आज फिर एक और ट्रिक लेकर आये हैं ती डंगों का आपस में मल्टिप्ल करने का नियां मानिजिए कोई भी तिर्यांग ए बी सी और डी ए एफ है तीनों कैसे गुणा करेंगे पहला इस्टेप ताहिने चलते हैं जैसे मल्टिप्लाई करते हैं वो इसे सी गुणे एफ हो गया और हाग सी जतना आएगा उदर बात साइट में जोड़ते जाएगे तुसरा एफ कुणे भी और सी कुणे ई तोनु को आपस में जोड़ जाएंगे तिसरा फिर F से यहां से F गुने A या A गुने F प्लस C गुने D प्लस B गुने E तिसरा step चौथा A गुने E अब B गुने D चौथा step पांचवा step लास्ट वाला A गुने D कर देंगे चलिए एक एक्जाम्पल समझते हैं जैसे 255 है और 315 को आपस में बुना करते हैं पहला स्टेप से 25 25 के 5 हाथ में हारसिल 2 25 25 अब 5 एकम 5 25 5 30 और हारसिल 2 32 के 2 हाथ में हारसिल 3 तिसरा स्टेप 5 दूनी 10 5 के 15 और 5 एकम 5 10 15 पारसिल 2 30 30 और हारसिल 3 33 33 के 3 हाथ में हारसिल लागल फिर 3 फिर 14 पारसिल 2 आप 5 तेई 15 दो 17 17 हारसिल 3 20 20 के 0 हाथ में हारसिल 2 3 दूनी 6 6 आदो 8 तेवह हमारा फाइनल आंसर